कभी कभी हम लोग फॉर लूप लगाते हैं तो हम लोग को एक इंडेक्स की जरूरत पड़ती है। मान लो मैं एक लिस्ट को आइटरेट कर रहा हूँ और मुझे वहां पर एक वेरिएबल चाहिए जो कि कौन सा एलिमेंट है मुझे ये बता दे, लिस्ट की कौन सी इंडेक्स चल रही है ये बता दे। ऐसे में मैंने आप लोग को पहले बताया था कि एक टेम्पररी वेरिएबल बनाकर उसको इंक्रीमेंट करके हम लोग यूज कर सकते हैं, लेकिन आज मैं आप लोगों को इन्यूमरेट फंक्शन के बारे में बताऊंगा जो कि इस टास्क को बहुत ईजी कर देगा। कैसे, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। आज हम लोग एन्यूमरेट फंक्शन को देखेंगे, एक ऐसा फंक्शन जो कि आपका बहुत ज़्यादा टाइम बचाएगा। कैसे काम करता है ये? सिंपल है यार, बहुत सिंपल। मानो मैं आप लोगों से कहता हूँ कि यार मुझे एक लिस्ट के सारे एलिमेंट्स को आइटरेट करके वो कौन से नंबर पर है ये बताओ, या फिर मैं आपसे ये कहता हूँ कि जब भी फिफ्थ वाला एलिमेंट आएगा तब प्रिंट करना कि दिस इज़ फिफ्थ एलिमेंट, ठीक है। तो मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ ए इज़ इक्वल टू, मान लो मैं मार्क्स लिखता हूँ बच्चों के जो कि सौ में से आए, बच्चे काफ़ी नालायक दिखाई दे रहे हैं <laughs> क्योंकि इनके बहुत कम मार्क्स आए, तो इसमें मैं अपने आप को भी ऐड कर देता हूँ जिसके 98 मार्क्स आए, ठीक है। और बाकी आप जानते ही हो कि पेपर इतना डिफिकल्ट था, मेरे ही 98 आए, दो मार्क्स कट गए, तो बाकी बच्चों का क्या हाल होना है आप जानते ही हो, ठीक है। तो एक मार्क भी आया किसी का, और ये मार्क्स हैं, ठीक है, इसका नाम ए नहीं, मैं मार्क्स रखूँगा। और अब यहाँ पर जब भी यहाँ पर क्या हो कि 98 जो कि इंडेक्स नंबर 0 1 2 3 पर है, जैसे इंडेक्स नंबर 3 आए, आप यहाँ पर प्रिंट करना चाहोगे हैरी ऑसम, ठीक है, मान लो आप प्रिंट करना चाहोगे, तो मैं करूँगा फॉर मार्क इन मार्क्स, मैं कहूँगा प्रिंट और यहाँ पर मार्क, ठीक है, मान लो मैं प्रिंट करना चाहता हूँ इसको, और मैं कहना चाहता हूँ कि if index is equals to equals to 3, तब क्या करो, यहाँ पर प्रिंट कर दो हैरी ऑसम, ठीक है, हैरी कॉमा लगा देता हूँ। अब अगर आपको थोड़ी सी भी Python समझ में आई इस कोर्स से तो आप जानते हो कि यहाँ पर सिंटेक्स एरर आ जाएगा। इनफैक्ट सिंटेक्स एरर देखने के लिए इस प्रोग्राम को रन करने की ज़रूरत नहीं है। सिंटेक्स एरर मुझे यहीं पर दिखा दिया मेरे लिंटर ने। लिंटर क्या होता है? लिंटर वो नहीं होता है, वैसे लिंटर जो उसको, अ, हमारी सीलिंग होती है उसको बोलते हैं लिंटर। लिंटर डल गया घर में, लेकिन वो लिंटर नहीं है, ठीक है, ये लिंटर है L I N T E R, PyLint, ठीक है, लिंटर। लिंटर गूगल करता हूँ क्या आता है, मैं देखना चाहता हूँ, मुझे पता है मैं टाइम वेस्ट कर रहा हूँ थोड़ा सा। A machine for removing short fibres, अरे हाँ ठीक है, तो ये लिंटर है। देखो what is a linter in Python, linter is a process for identifying bugs and stylistic errors in your code. मतलब अगर कोई एरर ऑब्वियस है तो वो आपको यहाँ दिख जाएगा, तो ये लिंटर है, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि इसको रन नहीं करेंगे क्योंकि ये, अ, चलेगा नहीं, मुझे पता है, तो मुझे मैनुअली बाहर जाना पड़ेगा लूप के, index is equal to zero लिखना पड़ेगा, index is equal to index plus one लिखना पड़ेगा at the end of the loop, लिखना पड़ेगा नहीं पड़ेगा? क्यों लिखना पड़ेगा?
इक्वल्स टू वन कर दूंगा। ये इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि जैसे जैसे लूप चलता जा रहा है मुझे इंडेक्स की वैल्यू को अपडेट करना पड़ेगा, तभी तो ज़ीरो फिर वन फिर टू फिर थ्री ऐसे होगी इंडेक्स। कितनी पेन है यार ये, ठीक है। क्या कोई सिंपल तरीका नहीं है? एन्यूमरेट इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। बाय द वे ये प्रोग्राम अब चल जाएगा और जैसे ही 98 आएगा मुझे यहाँ पर हैरी ऑसम लिखकर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हैरी ऑसम मिल गया, लेकिन ये क्या हो रहा है, ये दो बार क्यों प्रिंट किया, ट्वेल्व फिफ्टी सिक्स, ओके। तो ये हैरी ऑसम 98 के बाद आया, फिर उसके बाद ये सारी वैल्यूज़ प्रिंट हो गई, ठीक है। ऑसम चार तक सारे मार्क्स प्रिंट हो गए। तो अगर आप चाहते हो कि इसी को आसानी से किया जा सके तो आप सेम कोड को कॉपी करो और मैं इसको मैं कमेंट आउट कर रहा हूँ, आप कमेंट आउट मत करना, आप उसी कोड को चेंज कर देना क्योंकि मुझे कोड देना होता है आपको, इसलिए मैंने कॉपी किया। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने लिखा है फॉर मार्क इन मार्क्स, मैं ये इंडेक्स यहाँ से हटाऊंगा और ये इंडेक्स यहाँ पर लगाऊंगा, सेम इंडेक्स, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा इन्यूमरेट, और इन्यूमरेट फंक्शन ऑटोमेटिकली मुझे हर लूप की वैल्यू के साथ साथ इंडेक्स भी दे देगा। यानी कि इस लूप को जब ये आइटरेट कर रहा है तो मुझे मार्क की वैल्यू के साथ, यानी कि 12 के साथ 0 देगा, 56 के साथ 1 देगा, इंडेक्स भी दे देगा, 32 के साथ 2 देगा, 0 1 2, 98 के साथ 3 देगा एंड सो ऑन। और मुझे ये करने की ज़रूरत भी नहीं है, index plus equals to one. मैं रन करूंगा इसको और आप लोग देखो यहाँ पर सेम चीज़ हो गई। तो इन्यूमरेट फंक्शन जो है यही चीज़ करता है। Enumerate function is a built in function in Python that allows you to loop over a sequence, जैसे कि लिस्ट, टपल या स्ट्रिंग भी यूज कर सकते हो आप लोग। सेम प्रोग्राम आप स्ट्रिंग से लिखने की कोशिश करना and get the index and value of each element in the sequence at the same time, ठीक है। एक ही टाइम में आपको इंडेक्स और उसकी वैल्यू दोनों चीज़ें दे देगा। जैसे कि यहाँ पर एप्पल बनाना मैंगो है, अगर आपको इंडेक्स भी चाहिए तो आप लोग इन्यूमरेट का इस्तेमाल करके इंडेक्स भी प्राप्त कर सकते हो। तो यहाँ पर zero apple, one banana, two mango आप लोग को दिखेगा, ठीक है। ये चीज़ हमने देख ली, ठीक है। ये टपल रिटर्न करता है। अगर आप सिर्फ इस चीज़ को रिटर्न करोगे, यानी कि प्रिंट करोगे या कुछ भी करोगे, रिटर्न नहीं, हम फंक्शन के अंदर नहीं तो रिटर्न नहीं कहूँगा मैं उसको, मैं कहूँगा प्रिंट करोगे। अगर मान लो मैं यहाँ पर वी लिख दूँ इसको और वी को आप प्रिंट करोगे तो आपको एक टपल मिलेगा। तो इंडेक्स कॉमा मार्क लिखने से क्या होगा कि वो टपल अनपैक हो जाएगा, इंडेक्स की वैल्यू हो जाएगी first value of the tuple, mark की वैल्यू हो जाएगी second value of the tuple. लेकिन आप अभी के लिए ऐसा समझ लो कि ये लिखने से इंडेक्स में जो इंडेक्स है वो आ जाता है, मार्क है वो आ जाता है, ठीक है। कुछ लोग गलती करते हैं, इसको उल्टा लिख देते हैं, mark comma index and enumerate, तो मार्क में इंडेक्स आ जाएगी, इंडेक्स में वैल्यू आ जाएगी, तो वो गलती मत करना, ठीक है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है इस चीज़ का। You can use the for loop to unpack these tuples and assign them to variables as shown in the examples above, ठीक है। यहाँ पर आप लोग जो है अनपैक कर सकते हो टपल को, जैसे मैंने अभी आप लोग को बताया। अब एक यहाँ पे इंटरेस्टिंग यूज केस है इन्यूमरेट का। बाय डिफॉल्ट इंडेक्स जीरो से स्टार्ट होती है और हम चाहेंगे भी जीरो से ही स्टार्ट हो, but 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 you can specify a different starting index by passing it as an argument to the enumerate function. आप यहाँ पर इन्यूमरेट से कुछ ये कह सकते हो, कहते हो भाई स्टार्ट करियो वन से, जैसे मान लो मैं कहता हूँ कि यार तीसरे इंडेक्स को नहीं बोला था मैंने, तीसरे मार्क को बोला था। मान लो मैं ऐसा कहता हूँ कि ये 32 जब हो तो हैरी ऑसम प्रिंट करना, यानी कि हैरी के मार्क्स आने वाले हैं तब हैरी ऑसम, यानी 98 के ऊपर हैरी ऑसम प्रिंट होना चाहिए। तब मैं इसका स्टार्ट इक्वल्स टू वन कर दूंगा, 98 के ऊपर हैरी ऑसम आ जाएगा। सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल है ये, इसमें बिल्कुल भी कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। अब यहाँ पर आप लोग देखो, enumerate function is often used when you need to loop over a sequence and perform some actions. ये सब हम लोगों ने देख लिया। आप लोग यहाँ पर देखो कि जो इंडेक्स है उसकी वैल्यू हमें मिल जाती है, और उसी के साथ साथ मैंने आप लोगों को ये भी बता दिया कि अगर आप लोग चाहते हो कि स्टार्ट वैल्यू चेंज हो जाए तो वो कैसे करना है, ठीक है। बाकी आप लोग एक्सेस कर लो या तो रैपल्स को डिस्क्रिप्शन में से, वरना यार मेरा दिल खुश हो गया इस चीज़ को देखकर। रैपलिट ने यहाँ पर, अ, लर्न पेज जो है इनका, इसमें फीचर किया है 100 डेज ऑफ कोड Python को, और यहाँ पर आप यहाँ से भी इसको वॉच कर सकते हो। Join CodeWithHarry as he takes you through day one on the Python journey. आप इसको यहाँ से भी वॉच कर सकते हो। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.